कि फिर से आपका एक बार स्वागत है भविश्य में आप क्या चाहते हो उसको देखकर आप अपने भविश्य का दिर्मान करो आपका भविश्य तयार करो तो आए हमारे चैनल में फिर से आपका एक बार स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक गडगर में मनुविकार सेख्षोग संवों तता विश्य की तग्यों महाराष्ट में अकोला ठाने नागपूर और पुना में प्रैक्टिस करता हूं हॉस्पिटल से हमारे जहां मनु सब्सक्राइब करते हैं और हमारा उद्देश जो है वह सबके लिए मानसिक स्वास्थ्य और विसंद्मुक्त भारत यह है आज मैं आपको उताने माला हूं कि आप बड़ा सपना देखो उसको वह कैसा हासिल करेंगी उसके बारे में कुछ जानकर आपको दूंगा हो सकता है तो आपके लिए तरीका बताता हूं करना क्या है कि आप एक आराम कुरसी में बैठो शान्ती के जगव पे बैठो जहां आपको घंटा दो गंटे तीन घंटे कोई डिस्टरब नहीं करेगा आपके पास में एक नोटबुक पेंद रखो आराम कुरसी बैठो मोबाइल स्विच ओफ टीवी नहीं होना कुछ भी नहीं होना साथ में एकदम आराम से बैठो आके बंद करके बैठो और अपने सबकॉंशेस माइंड को अंतरमन को पूछो कि आपको चाहिए क्या किस तरह की जिन्दगी मुझे चाहिए किस तरह की जिन्दगी मैं जिना चाहता हूं मेरे जिन्दगी में मुझे क्या क्या चाहिए उसकी प्रतिमा निर्मान करो उसका एक पिक्चर देखो उसका विजुलाइजेशन करो और जब आप अंतरमन को पूछेंगे अंतरमन जब देखना चालू करेगा तब जैसा जैसा आप देख रहे हैं वैसा वैसा आप लिखना चालू करो जिसंदगी के अलग-अलग hopeful में आप देखना चालू हो जैसा की नमबर एक आपका विषया कैसा होंगा आप बिजिनेस करें गेसे के आप सर्फिर्म्स करेंगी किसको आप सवर करेंगे कौन सा वहोसाय करेंगे उसके बारे में देखो नंबर दो आपका अर्थारजन कैसा होंगा आपके पास में कितने पैसे कितने साल के बाद होंगे क्या आपके पास में मर्सीडिस होंगी क्या आपके पास में बड़ा बंगला होंगा कौन से कौन से शौक आप पूरे करेंगे नंबर चार आपको परसनल लाइफ में आपको करना क्या है परसनल ट्रेनिंग एंड डेवलोप्मेंट आप कहा करोगे कौन सा करोगे क्या आपको मेरासन दोड़ना है क्या आपको विदेश दोरा करना है क्या आपको मिजिक सिखना है कि आपको नहीं ट्रेनिंग लेना है तो वह आपको परसनल के लिए करना क्या है आपके लिए तो वह है पांच वाज हो है कौन से आपके रिष्टे होंगे कौन से आपके दोस्त होंगे कौन से रिलेशन्शिप आप बढ़ना चाहोगे जो रिलेशन्शिप है उसको आप मजब आप रहोगे, आपका कितना वजन रहेगा, कौन सा आनाच, कौन सी चीज़े आप खाऊंगे, एक्जरसाइज कितना करोगे, पानी कितना पीओगे, कितना फिटनेस आप करेगा, क्या आप खरदम एनरजेटी करेंगे, उस्साहित रहेंगे, और सात्वा है, समाज के लिए आप क्या कॉंट्रिबूशन देना चाहते हो, समाज के लिए आप क्या करना चाहते हो, लोगों के लिए क्या करना चाहते हो, वो आपको देखने का है, आप सबसे आखरी में आखे खोल के फिर लिख सकते हो या बीच-बीच में आखे खोल के लिख सकते हो ताकि आप पुछ ना भूले यह सब लिखे घर में इसी जगर आप लगा लो कि आप जहां बार-बार विजिट करते हो बार-बार आप देखेंगे बार-बार उसके ओपर बट्टा मारेंगे ताप कि आप भूलना पाओगे वैसे ही आप लोगों के साथ में शेयर करों यह सब पूरे अलग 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 एरिया जो है लोगों के साथ में आप जब शेयर करेंगे फैमिली मेंबर के साथ में आप शेयर करेंगे दोस्तों के साथ में आप शेयर करोंगे तो होंगा क्या? वो लोग आपको सपोर्ट करेंगे आपका सपना पूरा करने के लिए वो आपको रास्ता बताएंगे कि किस तरह से आपके सपने पूरे हो सकते हैं हो सकता है कि कुछ लोग आपके टांग भी खीचेंगे, बार उनको मत सुनो कौनसे कौनसे मुझे actions लेनी है क्या क्रूती करनी है उसके action लिखते जाओ और उसके action लेना शुरू करो 97% लोग अपने सपने लिखते ही नहीं है लिखिस सरूप में होंगे जो आपके सपने लिखिस सरूप में होंगे मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ कि वो पूरे हो जाएगी काफी सार आपके दोस्त होंगे जिनको आप ये वीडियो शेर करेंगे ने तो उनको ये एक access मिल जाएंगा अपने पूरे करने का आप आपके whatsapp ग्रूप के उपर facebook के उपर आप शेर करो ताकि लोगों को मानू बढ़ेंगा कि सपने कैसे होते कैसे लिखना चाहिए कैसे हासिल करना चाहिए और वो करेंगे तो बड़े हो जाएंगा उनके जिवन में आनुन मिलेगा आपको वीडियो अच्छा लगा तो जो subscribe करो, share करो और bell को आती है उसके उपर hit करो ताकि मेरे जो वीडियो है उसका notification आपको सबसे पहली बार आएंगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much